एट पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट कह रहा है कि आपके पास कुछ बल्ब हैं A B C E volt की बैटरी के साथ कनेक्ट हैं। शुरुआत में ये स्विच ओपन है। जब ये स्विच ओपन है तो ये बल्ब कितनी पावर ले रहा है? पी ठीक है? और जब ये स्विच क्लोज हो जाएगा तो ये बल्ब कितनी पावर लेगा? ये निकालना है। तो जब ये स्विच ओपन है तो सर्किट बनाओ कैसा दिखता है? सर्किट ऐसा दिखेगा, ये वाला तो काम में ही नहीं रहेगा, राइट? क्योंकि स्विच ओपन है। तो सर्किट डायग्राम हो जाएगा ऐसे। इन बल्ब के रेजिस्टेंस, ये आइडेंटिकल बल्ब्स हैं तीनों, तो इनके रेजिस्टेंस मैं आर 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 मान लेता हूँ। मैंने नया सर्किट डायग्राम बनाया और इसकी पावर पी गिवन है जो ये कंज्यूम कर रहा है, उसको निकाल लेता हूँ मैथमेटिकली कितनी आएगी। तो पावर इसके जो कंज्यूम करेगा वो होगी आई स्क्वायर आर। तो मुझे यहाँ पे करंट चाहिए। करंट होता है नेट ई एम एफ जो कि ई है अपॉन टोटल रेजिस्टेंस जो कि टू आर है। तो ये आई की वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट करता हूँ, हो जाएगा E square by four R square into R, power R से आर कैंसिल, तो पावर की वैल्यू आ गई E square by four R जो ये कंज्यूम कर रहा है। ठीक है, ये तो मेरा केस वन। केस टू में आप स्विच को क्लोज कर देते हो, दूसरे केस में स्विच क्लोज करते हो, दोबारा से डायग्राम बनाना पड़ेगा। स्विच क्लोज करने के बाद डायग्राम कुछ ऐसा दिखेगा, तीनों बल्ब्स के रेजिस्टेंस आ रहे हैं। अब क्या होगा, ये कितनी पावर कंज्यूम करेगा ये निकालना है। तो अब इसमें से जाने वाला करंट बदल जाएगा। तो मैं ये जो पावर कंज्यूम कर रहा है उसको मान लेता हूँ पी डैश। मैं लिखूँगा P dash I by two का स्क्वायर आर, यानी कि इसमें से जो जाने वाला करंट है वो आई बाई टू है। तो पहले टोटल करंट निकाल लेता हूँ इस कंडीशन में कितना होगा। तो टोटल करंट इस कंडीशन में होगा net E M F upon total resistance. Net E M F तो ई ही है, टोटल रेजिस्टेंस ये दोनों पैरेलल में, इनका कॉम्बिनेशन इसके साथ सीरीज में, आर आर बन गया आर बाई टू और इसके साथ सीरीज में R by two plus R, ये हो जाएगा थ्री आर बाई टू। तो इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में जो टोटल करंट है सर्किट में वो होएगा two E by three R. अब यहाँ से जब two E by three R current जाएगा तो वो इक्वली डिवाइड हो जाएगा, आधा इधर चला जाएगा आधा इधर चला जाएगा, क्योंकि ये दोनों सेम रेजिस्टेंस है। तो करंट का जो डिवाइड होगा करंट वो भी इक्वली डिवाइड हो जाएगा। तो two E by three R का हाफ पार्ट यहाँ जाएगा, आई बाई टू और आई बाई टू यहाँ। इसलिए मैंने इसकी जो पावर है उसको लिखा है पी डैश बराबर आई बाई टू का होल स्क्वायर इंटू इसका रेजिस्टेंस जो कि आर है।
आई बाई टू हो जाएगा मेरा ई बाई थ्री आर, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे two E by three R ही लिख दिया, two E by three R ही लिख दिया। ये जो टू स्क्वायर है इसको मैंने बाहर ले लिया फोर, आर की जगह आर और आई की जगह four E square by nine R square. Four से फोर कैंसिल करेंगे, आर से आर कैंसिल करेंगे, पी डैश आ जाएगा E square by nine R. ऊपर से ई स्क्वायर बाय आर की वैल्यू निकालते हैं। ई स्क्वायर बाय आर किसके बराबर होगा? फोर पी के बराबर। तो ई स्क्वायर बाय आर की जगह क्या लिख देता हूँ, ये ई स्क्वायर बाय आर की जगह क्या लिख देता हूँ, फोर पी। तो पी डैश क्या आ जाएगा मेरा, फोर पी बाय नाइन। तो अब ये कितनी पावर कंज्यूम करेगा, फोर पी बाय नाइन, और पहले कंज्यूम कर रहा था सिर्फ P. So this is the question.